आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को डीएक्टिवेट कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर ले और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आप लोग वीडियो तो देख लेते हो लेकिन सब्सक्राइब किए बगैर ही चले जाते हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो सबसे पहले हमें इंस्टाग्राम ऐप पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो हमें नीचे की तरफ अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो हमें ऊपर की तरफ थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें सबसे पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो कि है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी। तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सबसे ऊपर ही हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है अकाउंट सेंटर, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। अगर आपके फ़ोन में अकाउंट सेंटर का ऑप्शन नहीं हो, इसका मतलब आपका जो इंस्टाग्राम है वो अपडेट नहीं है, तो आप सबसे पहले इंस्टाग्राम को अपडेट कर लें। तो हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है पर्सनल डिटेल्स, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल रहा है अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है डीएक्टिवेशन और डिलीशन, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपके फ़ोन में जितने भी अकाउंट होंगे वो सारे आ जाएंगे। फ़िलहाल मेरे फ़ोन में एक ही अकाउंट है, यानी कि मेरे इंस्टाग्राम में एक ही अकाउंट लॉगिन है, इसलिए यहाँ पे एक आ रहा है। तो आपके इंस्टाग्राम पे जितने भी अकाउंट लॉगिन होंगे वो यहाँ पे खुल के आ जाएंगे और आपको जिस भी अकाउंट को डीएक्टिवेट करना होगा उस पर क्लिक करना है। तो मुझे इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं हमें यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहा है। पहला ऑप्शन है डीएक्टिवेट का, दूसरा है डिलीट का। तो अगर आप डिलीट भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो हमें डीएक्टिवेट करना है तो हम डीएक्टिवेट पे क्लिक करेंगे। डीएक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल रहा है कंटिन्यू, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने पासवर्ड को डाल लें। तो अगर आपको आपका पासवर्ड याद नहीं है तो आप यहाँ से फॉरगॉट पासवर्ड कर ले, उसके बाद नया पासवर्ड बना ले, फिर यहाँ से इस तरीके से डीएक्टिवेट कर ले। अगर आपको आपका पासवर्ड याद है तो यहाँ से डाल लें। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने पासवर्ड को डाल लिया है। अब हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल रहा है कंटिन्यू का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक नहीं करूँगी क्योंकि मुझे अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट नहीं करना है।
तो आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको एक छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप अपने अकाउंट को क्यों डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। Thank you for watching my video.